नमस्कार, गुड इवनिंग, शुभ संध्या। घड़ी में साढ़े आठ बजते ही वक्त हो जाता है आपके पसंदीदा स्पोर्ट्स कार्यक्रम स्पोर्ट्स स्कैन का। आज का स्पोर्ट्स स्कैन लेकर हाजिर हूं मैं आपके साथ शशांक, और दिन भर की तमाम खबरों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं senior sports journalist Malay Nirav ji. Malay ji, studio में आपका स्वागत है।
धन्यवाद शशांक।
बिहार में भारतीय महिला हॉकी टीम का विजय रथ जारी रहा। आज आप अपने पांचवें और अंतिम ग्रुप मैच में उन्होंने जापान को तीन शून्य से हराया और शान के साथ शीर्ष पर रहते हुए सेमीफाइनल में जगह बनाई।
बिल्कुल, बिना किसी एक मैच में भी हार का मुंह देखे।
जी चलिए विस्तार से चर्चा करेंगे आपके साथ और सबसे पहले नजर डाल लेते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। बिहार के राजगीर में महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी में भारत ने अंतिम ग्रुप स्टेज मैच में जापान को तीन शून्य से हराया। Veer Chotrani Costa Rica open squash में उपविजेता रहे। हैदराबाद में फ्रेंडली फुटबॉल मैच में भारत का मुकाबला मलेशिया से कल होगा और पर्थ टेस्ट मैच के पहले केएल राहुल फिट होकर अभ्यास के लिए लौटे। तो शुरुआत हॉकी से ही करते हैं। बिहार के राजगीर में महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी में भारत ने अंतिम ग्रुप स्टेज मैच में जापान को तीन शून्य से हरा दिया है। ये रिपोर्ट सुनते हैं करिश्मा की और फिर चर्चा अपनी हम जारी रखेंगे।
वर्तमान चैंपियन भारत ने अंतिम लीग मैच में जापान को तीन शून्य से हराकर अजेय रहते हुए सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया है। उपकप्तान नवनीत कौर ने सैंतीसवें मिनट में गोल कर टीम को एक शून्य की बढ़त दिलाई। इसके बाद टूर्नामेंट की शीर्ष स्कोरर दीपिका ने सैंतालीसवें और अड़तालीसवें मिनट में लगातार दो गोल कर टीम को निर्णायक बढ़त दिला दी है। पांच मैचों में पांच जीत के साथ भारत पंद्रह अंक के साथ अंक तालिका में शीर्ष पर रहा। ओलंपिक रजत पदक विजेता चीन दूसरे, मलेशिया तीसरे और जापान की टीम चौथे स्थान पर रही। भारत मंगलवार शाम को दूसरे सेमीफाइनल में जापान से खेलेगा। वहीं पहले सेमीफाइनल में चीन का सामना मलेशिया से होगा। दिन के अन्य मैचों में मलेशिया ने थाईलैंड को दो शून्य से और चीन ने दक्षिण कोरिया को समान अंतर से मात दी। फाइनल मुकाबला बुधवार को खेला जाएगा। करिश्मा राय, स्पोर्ट्स स्कैन।
तो भारतीय टीम तो ऑन फायर दिख ही रही है और साथ में दीपिका भी ऑन फायर दिख रही है। दस गोल अब तक कर चुकी हैं।
बिल्कुल, लगातार दस गोल और टॉप स्कोरर आठ गोल के साथ थी जब ये मैच शुरू हुआ उससे पहले।
जी।
फिर उन्होंने दो पेनल्टी कॉर्नर को फाइनल क्वार्टर जो था मैच का उसको गोल में तब्दील करके और दस गोल जो अपने नाम किए हैं, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है दीपिका की, इसमें कोई शक नहीं। मगर कुल मिलाकर अगर अब भारतीय हॉकी महिला हॉकी टीम की बात करें तो जिस तरह से भारत की लड़कियाँ खेल रही हैं, इनको देखकर ऐसा लगता है कि ये वो टीम नहीं है जो कुछ दिनों बाद जिसके कंधे झुक जाते थे और अगर गोल नहीं हुए, अवसर हाथ से चले गए और एक आध गोल खा भी लिया तो उसके बाद बिल्कुल जैसे गिव अप कर दिया, सरेंडर कर दिया, आत्मसमर्पण कर दिया, उस तरह की टीम नहीं है। टीम में जुझारूपन है। टीम हर समय इस बात के लिए तैयार रहती है कि हमें आगे बढ़ना है, आगे निकलना है। और ये जो टोक्यो में हार हुई थी भारत की, जब ब्रॉन्ज मेडल हाथ से फिसल गया था, मुझे लगता है कि वो एक दृढ़ संकल्प, हालाँकि पेरिस में भारतीय टीम बहुत अच्छा नहीं कर पाई, लेकिन वो अभी भी कहीं ना कहीं इनके दिमाग में है कि हम कर सकते हैं, हमें करना है, हम करके रहेंगे।
जी। तो कोच हरिंदर जी की भी भूमिका इसमें आप कैसे देख रहे हैं मलय जी?
देखिए, जिस तरह से उन्होंने टीम को एक सूत्र में पिरोया है, जिस तरह से किलर इंस्टिंक्ट, अब अगर आप इसी मैच की बात करें जो जापान के साथ मैच हुआ, तो शुरुआत में गोल नहीं हो रहे थे और बहुत ही अजीब लग रहा था कि गोल क्यों नहीं हो रहे हैं, क्योंकि बड़ी ही बेहतरीन पासिंग थी, आठ बार सर्कल एंट्रीज, चार पेनल्टी कॉर्नर, पाँच शॉट टारगेट पे पहले दो क्वार्टर में आ, सलीमा टेटे ने किए, लेकिन एक भी गोल नहीं हुआ।
जी।
फिर भी जैसे कहते हैं, जिस तरह से आपने देखा चीन के खिलाफ अचानक से एक अवसर मिला, अवसर को भुनाने में जरा भी देर न की। तो हरेंद्र तो बहुत पुराने कोच हैं और बहुत ही समझदारी से टीम को खेलने के, उनमें एक किलर इंस्टिंक्ट जो टीम में भरते हैं, उसके साथ साथ आत्मविश्वास टीम में पैदा करते हैं।
हम्म। जी।
और हर खिलाड़ी से देखिए, दीपिका ने तो किया, नवनीत ने भी किया, तो दीपिका के ब्रेस के पहले नवनीत का जो ये गोल था, शानदार गोल था जिस तरह से उन्होंने किया।
हम्म। जी।
तो ये और टीम में टीम का हौसला बढ़ाने के लिए सबसे जरूरी होता है टीम में कॉन्फिडेंस अपना व्यक्त करना, हमें तुम पे यकीन है कि तुम कर सकते हो।
जी।
और ये मैसेज जब जाता है खिलाड़ियों के दिमाग में तो उसको लगता है कि हाँ, हम भी, उनको लगता है हम कर सकते हैं, और वही हो रहा है।
तो अब मंगलवार को भारत का सामना जापान से होगा और फिर बुधवार को फाइनल। कुछ ज़्यादा मतलब खिताब के बीच में और भारतीय टीम के बीच में विरोधी टीमें ज़्यादा नज़र नहीं आ रही हैं।
देखिए, एकमात्र विरोध जो भारत का हो सकता था वो हो सकता था चीन की टीम से, क्योंकि चीन ने पेरिस ओलंपिक में अच्छे खेल का प्रदर्शन किया था, मगर जिस प्रकार से भारत ने चीन को हराया जापान वाले मैच से पहले वाले मैच में, मुझे नहीं लगता कि चीन कोई बहुत बड़ा खतरा बनकर भारत के सामने आएगी।
जी।
चीन की टीम, उसमें नई खिलाड़ी हालाँकि कई हैं शामिल और उनको उतना अंतर्राष्ट्रीय अनुभव नहीं है, मगर जहाँ तक इस अगले सेमीफाइनल मैच की बात है तो जापान एक कमज़ोर टीम है, ये इसमें कोई शक नहीं, और भारत हावी रहेगा और चीन के साथ भी मुकाबला बेशक एक तरफा ना हो, लेकिन भारत का पलड़ा भारी दिख रहा है।
चलिए, और महिला टीम से ज़रा निकलते हैं बाहर और सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप की बात कर लेते हैं, जहाँ उड़ीसा ने खिताब अपने नाम किया है। कल चेन्नई में फाइनल में उड़ीसा ने हरियाणा को पाँच एक से हराया।
तो उड़ीसा की टीम बड़ी बदली बदली नजर आ रही है, राष्ट्रीय टीम। क्या आप देख रहे हैं मलय, इस टीम में क्या बदलाव आ रहा है?
देखिए, 2018 में तत्कालीन मुख्यमंत्री ने हॉकी को स्पॉन्सर करने की घोषणा की थी।
जी। जी।
उड़ीसा के लिए बहुत बड़ा कदम था। उड़ीसा में जो जनजातीय परंपरा है हॉकी खेलने की, और वहाँ आपको मालूम है कि एक खसी प्रतियोगिता होती है जिसमें बकरा जो है उसके ऊपर वो दांव लगता है और वहाँ के लोग पेड़ की डंडियों को तोड़कर स्टिक बनाकर और इस तरह से खेलते हैं। स्टैमिना है, बेहतरीन खेल का प्रदर्शन वो करते आ रहे हैं। और जिस प्रकार से उन्होंने हॉकी को अपनाया है, और आप देखें एक पर एक प्लेयर्स ऊपर से नीचे तक जितने लोग वहाँ आए हैं सब ने बहुत अच्छे खेल का प्रदर्शन किया है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो उड़ीसा में हॉकी को आगे बढ़ाने का जो एक संकल्प लिया उड़ीसा के राजनेताओं ने और वहाँ के खिलाड़ियों ने जिस तरह से खेल का प्रदर्शन किया है तब से लेकर आज तक, वो यहाँ भी देखने को मिला जब वो खेल रहे थे अपना मैच हरियाणा के साथ।
जी। चलिए, और हॉकी से निकलते हैं, स्क्वैश से एक हमारे पास खबर आ रही है। Veer Chotrani Costa Rica open squash में उपविजेता रहे। सिंगल्स फाइनल में उन्हें कोलंबिया के रोनाल्ड पालोमिनो ने एक तीन से हराया। सेमीफाइनल में वीर ने इंग्लैंड के खिलाड़ी को हराया था। तो अभी हाल में ही इन्होंने व्हाइट ओक्स कप जीता था, लेकिन ओवरऑल देखें तो टूर्नामेंट में अच्छा प्रदर्शन कहीं ना कहीं वीर का रहा। मलय।
बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया प्रदर्शन। और आ, ऐसा लग रहा है कि स्क्वॉश में जो भारत और पाकिस्तान, ये दोनों देश जो दक्षिण एशिया की जिस तरह से इन्होंने एक समय काफ़ी अपना दबदबा बनाया हुआ था, उसको वापस उसी तरह से आगे ले जाने में भारत के खिलाड़ी लगे हैं। और ये जो चोटरानी की विजय है, ये बहुत अच्छी विजय मानी जाएगी, क्योंकि इतना एक्सेप्शनल फॉर्म उन्होंने दिखाया है। टॉप सीड डेविड बेलार्डियन जो थे कनाडा के, उन्होंने स्ट्रेट गेम्स में उन्हें ग्यारह नौ, ग्यारह नौ, ग्यारह आठ से क्वार्टर फाइनल में हराया।
जी।
और <clears throat> इस तरह का खेल का जब प्रदर्शन आप करते हैं तो अभी हाल ही में वाइट ओक्स कप भी उन्होंने जीता था।
जी।
और सेंसेशनल फॉर्म जिसको कहते हैं कि हर कोई उनको जान गया है, उनसे डरा रहता है कि पता नहीं कब आकर क्या उलटफेर कर दें।
ओके। चलिए, स्क्वैश से निकलते हैं, फुटबॉल का रुख करते हैं। हैदराबाद में फ्रेंडली फुटबॉल मैच में भारत का मुकाबला कल मलेशिया से होगा। ये रिपोर्ट सुनते हैं।
मुख्य कोच मनोलो मार्क्वेस के नेतृत्व में भारतीय फुटबॉल टीम साल की पहली जीत की तलाश में मलेशिया से खेलेगी। भारतीय टीम ने 2024 में अब तक 10 मैच खेले हैं, जिनमें से छह में उसे हार का सामना करना पड़ा और चार मैच ड्रॉ रहे हैं। टीम ने अब तक मनेलो के नेतृत्व में तीन मैच खेले हैं, इनमें से एक मैच भारत ने गंवाया जबकि दो ड्रॉ रहे। मनेलो को जुलाई में इगोर स्टिमक की जगह हेड कोच नियुक्त किया गया था। ये मैच अगले साल मार्च में होने वाले दो एशिया कप क्वालिफायर से पहले भारत का आखिरी मैच भी हो सकता है। भारत मलेशिया की फुटबॉल प्रतिद्वंदिता काफी पुरानी है। दोनों टीम अब तक 32 बार आपस में खेल चुकी हैं। दोनों ने 12-12 मैच जीते हैं, जबकि 8 मैच ड्रॉ रहे हैं, यानी टक्कर बराबर की है। इस बीच सीनियर खिलाड़ी और सेंट्रल डिफेंडर संदेश झिंगन की वापसी से टीम को मजबूती मिलेगी। घुटने की चोट से उबर चुके संदेश पिछली बार जनवरी में एएफसी एशियाई कप में राष्ट्रीय टीम से खेले थे। अतहर सईद, स्पोर्ट्स कैन.
तो नए कोच के लिए कहीं ना कहीं ये मैच बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। तीन मैच तीनों में हार अब तक उनके अंडर में मिली है और टीम भी चाहती है कि साल का अंत जरा जीत के साथ हो कहीं ना कहीं।
देखिए, उन्होंने खुद ही कहा है कि भारत को अपनी हर विधा में, खेल फुटबॉल की हर विधा में उनको बेहतर खेल का प्रदर्शन करना होगा, क्योंकि जो ये इंटरनेशनल फ्रेंडली मैच मलेशिया के खिलाफ होने जा रहा है, मनोलो जुलाई में भारत के कोच नियुक्त किए गए थे और उसके बाद भारत ने एक सिर्फ एक मैच हारा है और दो बार उन, उनका मैच इंटरनेशनल मैच ड्रॉ रहा है, जब उन्होंने जब उनको सीरिया ने शून्य तीन से हराया था भारत को।
जी। हम्म। जी। जी।
और उसके बाद जब अक्टूबर में मैच हुआ था वियतनाम के साथ तो भारत की टीम एक एक से बराबरी पर रही थी। लेकिन अगर इस सोमवार को, मतलब कल, मलेशिया के खिलाफ भारत को जीत नहीं मिलती है तो पूरा ये वर्ष जो है जीत के बिना खाली जाएगा और ये बात मनोलो के गले के नीचे नहीं उतर रही।
हम्म।
उन्होंने कहा कि लोग कहते हैं कि भारत ने बहुत बढ़िया खेल का प्रदर्शन किया वियतनाम के खिलाफ सेकेंड हाफ में, लेकिन हम इसको नहीं मानते क्योंकि हमने गलती की थी फर्स्ट हाफ में, और अगर बहुत अच्छा किया और मैच ड्रॉ रहा तो ड्रॉ मैच तो ड्रॉ ही रहेगा, उसको जीत में बदलने की ज़रूरत है। तो इसलिए उन्होंने कहा कि हम कोशिश करेंगे कि मलेशिया के खिलाफ गलतियां कम हों और हम जानते हैं मलेशिया के स्टाइल को, मैं उनके कोच को भी जानता हूं, अच्छे से अच्छा खेल का प्रदर्शन कर हम जीतने की कोशिश करेंगे।
चलिए, हम उम्मीद करते हैं कि टीम जीत के साथ साल का अंत करे। और रुख करते हैं हम क्रिकेट का, तो भारत और भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पहला क्रिकेट टेस्ट मैच पर्थ में शुक्रवार से होगा और इस बीच मैच के पहले ही मलय टीम को कई झटके लग चुके हैं। रोहित शर्मा का तकरीबन खेलना तय नहीं है, शुभमन गिल का भी बाहर होना पक्का दिख रहा है, केएल राहुल का आज अभ्यास में लौटना टीम के लिए कहीं अच्छी खबर रही है।
बहुत अच्छी खबर है। भारत और भारत ए, इंडिया और इंडिया ए के बीच जो फ्रेंडली सिमुलेशन मैच था, उसके अगर आप उसको देखें और उसमें एंट्री अलाउड नहीं थी, बाहर के लोगों को जाना अलाउड नहीं था, लेकिन बाद में उन्होंने बताया कि क्या क्या हुआ, पिक्चर्स भी उसके रिलीज़ किए गए, तो बहुत ही बढ़िया ये बात है कि राहुल आए, उन्होंने काफ़ी देर तक अभ्यास किया।
हम्म। जी।
कहा जा रहा था कि उनको गहरी चोट लगी है और अभ्यास नहीं कर पाएंगे, लेकिन ऐसा लगा और जिस तरह से उन्होंने अभ्यास किया उसे देखकर ऐसा लगता है कि भारत की तरफ से सलामी बल्लेबाज की जो एक कमी वाली बात थी वो पूरी हो जाएगी।
जी।
रोहित शर्मा को पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई है और उम्मीद थी कि वो जाएंगे, लेकिन अब उन्होंने कहा है कि दूसरे टेस्ट मैच के पहले वो पहुंच जाएंगे, इस टेस्ट टेस्ट मैच में नहीं खेल पाएंगे।
ओके।
लेकिन और भी कई नई चीज़ें निकल कर आई, जैसे नीतीश रेड्डी के बारे में कहा जा सकता है कि उनका डेब्यू हो सकता है इस मैच में।
ओके।
बहुत अच्छे खेल का प्रदर्शन उन्होंने किया है। हर्षित राणा ने बहुत अच्छा इंप्रेशन वहाँ जमाया है।
हम्म।
और अगर अफवाहों पर देखें, अफवाहों की ओर एक नज़र डाल लें जो कि हम कभी नहीं डालते स्पोर्ट्स स्कैन में, तो वहाँ शशांक जी अफवाह ये भी है कि जसप्रीत बुमराह भारत की कप्तानी कर सकते हैं।
जी जी जी। हाँ, रोहित के न रहते तो वही नजर आ सकते हैं। चलिए और एक हम और खबर दे देते हैं। नई दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में आज दिव्यांगजनों के हुनर को प्रदर्शित करने के लिए स्पेशल हारमोनी कार्यक्रम का आयोजन किया गया और कार्यक्रम में दिव्यांगजनों ने अपने गायन का प्रदर्शन किया और इसमें संस्थान जो है वो रही आयोजक जो है स्पेशल ओलंपिक भारत और इसके अध्यक्ष मलिका नड्डा ने क्या कहा कार्यक्रम के लिए, सुनते हैं उन्हें।
स्पेशल हारमोनी जो आज एक सिंगिंग के माध्यम से इन विशेष बच्चों के टैलेंट्स को दर्शाने का प्रयास है, एक इंक्लूजन की ओर बढ़ता हुआ कदम है और हमारे बीच उपस्थित अमित कुमार जैसे महान कलाकार अगर इन विशेष बच्चों का हाथ थामते हैं तो मुझे लगता है हमारे इन विशेष बच्चों को दिशा ही नहीं मिलेगी, लेकिन इनकी दशा में भी हम परिवर्तन ला सकेंगे। हम जहां इंक्लूजन थ्रू स्पोर्ट्स की बात करते हैं, वहीं हम आज इंक्लूजन थ्रू कल्चर की बात भी कर सकते हैं और इनको एक अवसर प्रदान करने का प्रयास स्पेशल ओलंपिक्स भारत कर रहा है।
तो दिव्यांगजनों को हम स्पोर्ट्स में उनके परफॉर्मेंस तो लगातार देखते ही हैं। मलय,
बिल्कुल, समावेशी सभ्यता के मानव सभ्यता में समावेशी एक संस्कृति के विकास में इसकी बहुत अच्छी भूमिका है।
मलय, आप स्टूडियो में आए, तमाम खेल खबरों पे आपने चर्चा की, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और श्रोताओं, चलते चलते आपको हेडलाइंस एक बार फिर से बता देते हैं।
धन्यवाद।
बिहार के राजगीर में महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी में भारत ने अंतिम ग्रुप स्टेज मैच में जापान को तीन शून्य से हराया। Veer Chotrani Costa Rica open squash में उपविजेता रहे। हैदराबाद में फ्रेंडली मैच में भारत का मुकाबला कल मलेशिया से होगा। पर्थ टेस्ट मैच के पहले केएल राहुल फिट होकर अभ्यास के लिए लौट गए हैं, अभ्यास के लिए लौटे हैं। तो फिलहाल शशांक और स्पोर्ट्स कैन की पूरी टीम को अनुमति दीजिए, पर आप बने रहिए एफएम गोल्ड पर। गुड नाइट, शुभ रात्रि।